अब्रिवन मैं उप्रिंस देशी प्रोग्रामर से स्वागत आप एक और नहीं वीडियो में जहां पर बात करने बारे फ्लॉटर टू लेटेस्ट एट्टीटीप को यूज करके हम कैसे गेट पोस्त डिलीट रिक्वेस्ट कर सकते हैं इसको आपको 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 अपर पाइ होगे और यहां पर अद पर क्लिक करोगे यह एक वैसे अफो जाये गार अनिए क्यों फइल्बर करेंगे जैसा सर्वेस्ट की बात यहां पर नहीं है करते हैं सबसे पहले हम यहां पर बात करते हैं API की और API जो टर्म है वह इतसर बहुत जाद यहां पर confusing हो सकता है तो हम बात करते हैं वेब सर्विस API की क्योंकि बहुत अलग लग टाइप की API होते हैं जो कि कहीं किसी क्राइब करते हैं कभी किसी बड़े और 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 अदर कर सकते हैं हमारे एक सिंपल सा सर्विस यहां पर हम किसी यूरल पर चाहिए और बार में structure data में वेब और API के बारे में बस simple सा एक example यहां पर दे सकता हूं जैसे कि अगर आपको मेरी website dcprogrammer.com पर जाए तो आपको यहां पर एक visualization दिखता है तो normally जब आप किसी URL पर request कर रहे होते हैं तो हम browser में data के साथ data का visualization भेज़ते हैं जैसे कि यह text कैसे सो करना है इस link को कैसे सो करने कार्ट को कैसे सो करने डॉल बट API यानि की जो हमारा वेब API होता है वहां पर in simple terms हम क्या करते हैं कि हम data का visualization आप बेच के हम बस core functionality की बात करते जैसे कि अगर क्लिक करने पर delete करना है तो delete हो गया यहां पर अगर डेटा में expect कर रहा हूं यह data यहां पर मिल रहा है जिससे मुझे अपने application में सो करना और सबसाइड API किसी भी language में किसी भी framework में हो सकता है बहुत सारे तरीक है बहुत है प्लें प्लेंट हो सकता है लाड़ा विल कोडिंग नैटर यूस करके भी बनाया हो अगर आपका request यहां पर सभी से दे रहा है तो आपके आप में पॉफेक्ट्ली काम करना चाहिए इस एकर मैं यहां पर बात करूं तो simply अग मैं नॉर्मली रिक्वेस्ट करो तो मुझे एक लिस्ट आफ पोस्ट आइटम मिलते हैं यहां पर स्लग है टाइटल है इसके अलावा मेरे पास एक दूसरा पोस्ट है जहां पर मैं एक न्यू आइटम को क्रिएट कर सकता हूं अब अगर सेंड करूंगा तो मैं यहां पर एक और नया पोस्ट दीखेगा जो कि हमने अभी प्रिएट किया इसके लावा मेरे पास डिलीट रिक्वेस्ट भी है जहां पर मैं क्या करूंगा मैं अगर किसी बेक स्लग के साथ संद करूं तो वह एक पोस्ट को डिलीट कर देगा अब मैं अगर सेंड करो तो अब देख सकते हैं कि अभी जो हमने पोस्ट किया था वो डिलीट हो गया पर साथ में पूट भी है जहां पर हम अपडेट कर सकते हैं किसी बेक्जिस्टिंग पोस्ट को सब्सक्राइब करें तो फिर आप अलमस्ट सब के साथ काम करी लेंगे अ हैं आप एक application में create कर लेता हूं और कुछ बेसिक सेट अप कर लेते हैं और फिर हम बात करते हैं आगे यहां मुझे पोस्ट यामल में दो करनी है एक तो है http और दूसरा फ्लॉटर टोस्ट को हम यूज करेंगे कुछ बेसिक टोस्ट करने के लिए अब यहां पर दो फिमस फ्लगिन से फ्लॉटर में API के साथ इंटिग्रेट करने के लिए एक तो हमारा प्रोडर टोस्ट को टाकि यहां पर सेव कर लेते हैं और वोड़को लिखना होता है तो इसलिए नॉमली लोग कभी-कभी यूज करते हैं हम यहां पर सब्सक्राइब कर लेते हैं और में थोड़ा सा कोड लिख लेता हूं यहां पर हमारा एप अपने यहां पर बहुत सारी चींजेस नहीं किया एक तो मैंने यहां पर सिंपल से सब्सक्राइब करने की बात करेंगे अब सबसे पर बात करते हैं डेटा को फेच करने की हम बात करते हैं इसके बात करेंगे पर फिरम देखेंगे डिलीट करने की बात अब यह सब वैसे तो आप इस फाइल में भी कर सकते हैं मैं यहां पर थोड़ा सिंपल करता हूं काम को हम एक फोल्डर बनाते हैं सर्विसेस और यहां पर हम लिखते हैं सर्विस पोस्ट सर्विस डॉट डॉट यहां पर एक चीज आपको याद रखना होगा कि जब अलग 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 टाइब के पैकेजेस यूज करेंगे फॉर एक्जामपर प्रोवाइडर ब्लॉक गेटक्स मॉबक्स और तो यह चीज मैनेजमेंट का जो भी तरीक होगा आपको यूज कर सकते हैं तो यहां पर मेरा एक क्लास होगा सो लेट से पॉस्ट सर्विस और इस क्लास में फिलाल में बस एक चीज रखता हूं कॉंस्ट जो कि यह बेस यूरल और यह बेस यूरल होगा आपको तो http colon double slash 10.0.2.2 colon 5000 जहांपर मेरा सर्वर कर रहा है यहां पर एक इमिलेटर से कनेक्ट कर रहे हैं तो हमें यहां पर 10.0.2.2 यूस करना होगा अगर हम बीने अमिलेटर के वहार कर रहा होता है वह में तो हम वहां पर लोकल नोस यूस करते हो यह एक सिंपल स्ट्रिंग होग इसके बाद हम यहां पर यूज करने एक सिंपल एक फंक्शन है उसका नाम रखते हैं गेट पॉस्ट और यह फंक्शन जो होगा और यहां पर हम क्या करेंगे अपना लिखेंगे अब लास्ट वीडियो में जब इंटरनेट कनेक्टिविटी के में बात करें थो तो मैंने आप को बताये था कि आप कैसे इंटरनेट करेंट कर सकते हो इसको यूजे करके पहले यहां पर कुछ आइसा होरा कि अभादब य। कि इस इंटरनेट के अगर इंटरनेट के एक्टिविटी अवेलबल है तो हम फॉर्दर परसीड करना चाहते हैं मैं यह साधी चीजों को कोड के थुरू यानि कि यहां पर इसके एक्सेप्सन के थुरू हैंडल कर लोगा इंटरनेट चेक वाले पार्ट को यहां पर स्किप करते हैं मेरे पास सिंपल एक ट्राइंड कैच ब्लॉक है त्राइं में पोसिस करेंगे कुछ डेटा को फैच करने की अगर कोई एरड होगा तो उसे हम क्याच के थुरू कैच करेंगे तो सबसे पहली बात है मेरे यहां पर पोस्ट अगर आपको एच्टीप के बाड़े हम पता हो जो कि हमने पहले भी बात की है तो पहले एच्टीप में क्या था कि हम सिंपली रिक्वेस्ट करते थे अभी कुछ चीज़े चेंज हो गई है जैसे कि यूरी वगर डाल कि सबस्कुर्स टょइसधे इक जा कि नोमल डाल सकते यहां पर यहां पर लिखना हुआ करने चाहते हैं वह हो जाएगा सब्सक्राइश करें यहां पर आप जो भी यह डालेंगे तो यूरा उससे अपने कोर्डिंग कर लेगा सो जो वाईड होना चाहिए वह सो यह हो गया मेरा सिंपल सा कोड यहां पर मैं बोल रहा हूं कि और फिर मुझे वह रिस्पांस में मिलेगा अब सर्वर पर जो हम कोड करते हैं तो अलग-अलग टाइप के स्टाइटस कोड भेजते हैं मतलब कि हमने सही से रिक्वेस्ट भेज दिया है 400 यानि कि 400 और सायद 401 यानि कि एक बैड रिक्वेस्ट था यानि कि कुछ एरड है सपोज आप एकस्पेक्ट कर रहे हैं एक फिल्ड जो कि है टाइटल और मैंने वह नहीं भेजा यहां से तो एक 400 या फिर 401 आ जाता है कि नही रिक्वेस्ट के लिए रिक्वेस्ट और 4 वह डिपेंड करते हैं सिंस मैं यहां पर फेच करना चाहरा हूं यहां पर जो मेरा स्टाटस कोड़े अगर वह 200 है यानि कि डेटा मुझे सक्सेस्फुली मिल गया इसके अलाबा अगर यह प्राइवेट राउट हो दा तो हम 401 भी चेक करते हैं अगर हम यहां पर कुछ डेट हो यानि कि यह मेरा सर्वर का कोई अब आते हैं कैच वाले पार्ट यहां पर जो टाइप का एक्सेप्शन होता है जो कि लोग हमेशा एरर करते हैं यहां पर एक्स कुछ भी डालेंगे तो हमेशा इस्यू आएगा आपको यहां पर डालना होगा कि आप सॉकेट यानि कि फेच करने में हम सर्वर तक पहुंचें नहीं कि हमें पता चले की क्या एरर था चाइब यहां पर समपल सा रिस्पॉंस अगर स्टाइड हो तो मिहां पर सिंपली अभी प्रिंट कर देता हैं अपने रेस्पॉंस डॉट बॉडि को अब यहां पर बात आती है कि हमे के इंप्लिमेंटेशन मेरा इंप्लिमेंटेशन फिलाल काफी सिंपल है बॉडी में यहां मेरे पास सेंटर है मुझे यह नहीं चाहिए मैं यह पर एक फ्यूचर बिल्टर को यूज करना चाहता हूं यह रिक्वेस्ट करेगा हर बार जब आप इस स्क्रीन को खोलेंगे हम इस चीज समझ में आ जाएगी कि जिस बंदर ने विए कोड लिखा है उसे अक्चुली फ्लिटर का और चीजों को हैंडल करने का अच्छा नौलेज है सबसे पहले हमारा यहां पर फ्यूचर आएगा वह में पोस्ट सर्विस याना चाहिए सो यहां पर हम एक आप्जिट कर पोस्ट मेरे पास एक बेल डर है जाहां पर हम लेंगे यूज करेंगे कोंटेक्स्ट और शनापशॉत अब यहां पर हमें दूए एक चीज़ देखने है अब से पहले कि अगर इसनापशॉत में डेटा है तो फिर हमें उस डेटा के साथ करना है एल्स एफ अगर विल जो की होगा circular progress indicator अब सबसे पहले बात करते हैं यहां पर हम error करते हैं तो हम error करना है पहले तो हम'te error को raise करना पड़ेगा और error को raise कैसे करते हैं और हम सबसे पहले बोलेंगे return और future हमें कोई error return करना है वहम बोल रहा है future dot error पर पहुंचीन नहीं कुछ और यहीं पर पॉइंट आता है कि नहीं बता सकते हैं कि क्या एर्रैक्ट यूजर को इस लिए मैंने बदा था कि इंटरेट को भी चेक करतें ताकि हम पहले ही बता देख़ें आपके इंटरेट में कोई एर्रै उस तरह जैसे कि कि मैंने यहां पर यह error fetching data है यहां पर server error भी है और जब यहां पर मेरे पास body रहेगा तो हमें body send करना है अब मेरा जो body हो हमेसा एक list रहेगा post का चाहे post ना हो तो list 0 हो सकती बर यह हमेंसा एक list होगा आप यह बोल रहे हैं कि future में हमें list return करना चाहते हैं और यहां पर हम simply बोलेंगे return json decode हमें decode करना है क्योंकि हम response जो है नौर्मली json में आप accept करते हैं so response.body हम यहां पर save कर लेता है अब यह मेरा almost ready है वापस आते हैं चीजों को हमने यहां पर लिख लिए तो में dot dot में यहां पर देखते हैं अब क्या करना है अब मेरे पास अगर error है तो मैं बोल रहा हूं कि return करो center में एक child जो क्यों होगा एक text और यहां पर simply मैं दिखा देना चाहता हूं snapshot dot error अब यहां पर एक issue है आपको यह snapshot dot error नहीं करेगा और यह मेरा हो गया और अगर मेरे पास data है तो हम क्या करें यहां पर इस चीच को हम यहां पर copy करके यहां पर replace कर देता है और यहां पर हार्ड कोड कर दे रहा हूं data इसे मैं आपर save करता हूं अब देख सकते हम यहां पर data मिल रहा है और अगर आप यहां पर ध्यान दे तो हम data को print कर रहे हैं जो भी data मारे पास back end से आ रहा है वह यहां पर print हो सेव करते हम इसे यहां पर हम चलते हैं और हम यहां से क्या करते हैं इंटरनेट को आफ कर देते हैं आफ करने बाद हम आपको restart करते हैं आपको देख रहा है यहां पर देख रहा है error fetching data का मतलब यह कि मेरा server तक अभी मेरा request पहुंचा है नहीं बीच में ही कोई issue हो गया है औ अब suppose अगर मैंने यहां पर आम इंट मोबाइल डेटा को आउन कर दिया है अब अगर मैं सेव करूं तो यहां पर हमें data मिल जाएगा बट मैं क्या करता हो मैं थोड़ा अपने server को यहां पर close करता हो तो हो सकता है आपको यह code समझ में ना है कोई बात नहीं है मैंने जैसे मैंने कहा यह एक बैकेंड डेवलोपर का वर्क करता है जो वेब के सांथ काम कर रहे होते तो अगर आपको code समझ में ना भी है तो कोई issue नहीं है अब मैं यहां पर यहां पर दिख रहा है server error क्योंकि obviously यहां पर हम server तक पहुंचे और मैंने server ने यहां पर error send किया कि पता नहीं कुछ तो इश्यू है 500 code के साथ तो यह मेरा होगया server error तो ऐसे हम यहां पर error को handle कर सकते हैं तो चली server error को हमने solve कर लिया यह एक important चीज हम नहीं आपर देख लिए कि हम कैसे error को return कर सकते है नेक्स चीज यहां पर हम देखते हैं कैसे अपना data बिल्ड करें काफी सिंपल है future builder में हम पहले तो मैं यहां पर बता जिता हूं कि हम less type का data के according building बिल्ड कर रहे हैं तो सबसे पहले में यहां पर चेक करना चाहता हूं कि अगर डेटा की length 0 है तो मैं बताओंगा कि नो पोस्ट करते हैं यहां पर हम चेक करते हैं if snapshot.data.length is equal to 0 तो यह बता रहे हैं कि center में return करो यहां पर यह रहेगा कि no posts available अब यहां पर एक रिश्व यह बता रहा है कि आप length को यूज नहीं कर सकते बोल रहा है कि the property length can't be unconditionally accessed because the receiver can be null यह यह बोल रहा है कि जो data यह नल हो सकता है तो आप यहां पर इन चीजों को यूज नहीं कर सकते और यह dart में नहीं आया है sound null safety जिसको यूज करके dart हर जगा null safety को ensure करता है कि हमें बार बार कि ऐसा नहीं हो कि आप कुछ error create करें null value के कारण यह बोल रहा है कि आपका snapshot से data यह मुझे लग रहा है कि null हो सकता है तो आप पहरे यहां पर length is equal to zero तो हम यहां पर return कर देते हैं और अगर ऐसा नहीं है तो हम यहां पर simply return करते हैं एक list view.builder यहां पर जो मेरा item builder है वह आपको होगा सबसे पहले यहां पर अभी हम यूज करते है एक context और index तो हर एक index के लिए data यहां पर बेल्ड हो जाएगा पर return करने एक list टाइल जिन लोग को यह चीज़ा आती होने अभी थोरा सा बूरिंग लगड़ा होगा बट अगर मैं यहां पर इसको complete करका फिर हम get की बात करते हैं आइटम काउंट मेरा simply होगा snapshot.data.length यानि कि जितना डेटा उतने के लिए मैं लेस्टाइल को create करना चाहता हूं और लेस्टाइम में सिंप्ली लेटसे में यहां पर टाइटल सेट कर देता हूं एक टेक्स्ट जो कि आपको आएगा snapshot.data.data का इंडेक्स होगा इस वाले प पिक कर ले रहा हूं टाइटल सेव करता हूं आपको जितने भी पोस्त है उसके आपको यहां पर टाइटल दिख जाएंगे रीफ्रेस करता हूं आप देखे हैं कि पहले कुछ सेकेंड्स के रहे में आप एक सिंपल सा circular progress indicator दिखता है और फिर उसको यह पोस्त दिख जाते है यह तीनों पोस्त यां पे थ्टोरा सा प्यंटल में दिखा सकता हैं कि यह होगिया मेरा content और यह चीज आपको टाइटल के जगह आ रहा है सब्टाइटल में सेव करते हो जो भी कॉंटेट है यहां पर अब सब्टाइटल में दिख रहा है तो यह हमने क्या कि हमने सिंपली अभी एक चीज़ देखिए कि हम कैसे सकते हैं इसके में पर आप अलग-अलग स्टैटस को चेक कर सकते हैं अपने अपने अक्रडिक में सेशन ही रिटर्न करते हैं एक समय या यामल वाला जमाना तो बिल्कुल नहीं है इसलिए तो यहां पर जैसें एंकोड्य करने कि जब यह कोई डेटा भेजना होगा और यूज जो सिब्धार करेंगे जब भी हम सविसे कोई डेटा accept करेंगे और ऐसे हम को हैं तो हम बात करते हैं कि कैसे पोस्ट कर सकते हैं जीशन इनकोडेट डीटा को यानि कि हम कैसे पोस्ट को क्रियेट कर सकते हैं यहां पर टक हम प्रफ दो एलमेंट से दो टेक्स फॉर्म फील्ड और एक मेरे पास सिंपल सा बचन है आप यहां पर जब क्लिक करें आपको एक टाइटल एड कॉंटेंट दिखेगा मैं यहां पर जो भी डेटा क्लिक डालूंगा और एड पर क्लिक करूंगा तो यहां पर वह मिल जाएगा हमें तो सबसे पहले में यह सेट अप कर लेता हूं अग लग जो हो मैं टाइटल से क्रिएट कर लूंगा कैसे करेंगे और चींज हमने सब कुछ डाल रखा है तो सिंपली जब को यहां पर क्लिक कर रहा है पहले मैं पर प्रिंट कर लेता हूं तो प्रिंट करते हैं है यहां पर हम टाइटल अब अब स्लग जो मेरा आएगा वह मेरेस्ट के साथ मेरा सिंपल सा लगोट यह स्पलिट अगें बोल रहा है कि नहलो सकते हूं तो इसे मं यापर क्वस्ष्ट्न करलिता हूं और हम पर हम प्रिंट कर लेता है अ लरक होदेस्ट और पर और यहां पर कुछ भी हमारा content क्लिक करके हम एड पर क्लिक कर तो आप यहां पर देख सकते हैं मेरे पास है टाइटल स्लग और content बजह सिंपली यहां पर एक करना है ताकि मैं यहां क्लियर कर सकूँ आपकी API डिजाइन पर करता है कि क्या करना चाहते हैं यहां पर सिंपली यहां पर पोस्ट करने के बाद इस डैलोक में आइड कर कर दूंगा कि आपका पोस्सक्सेस्फल हुआ है या नहीं so future में हम एक value return करना चाहिए जो कि टाइप होगा string और basically में उसे string को वहाँ पर फुर्दर पार्स कर लेंगे इसका मैं नाम दे देता हूं create post और create post में हम as a map data expect कर रहे हैं सबसे पहले इस चीज को यह से copy कर लेता हूं और यह पर पेस्ट कर देता है और यह यहां पर get है यह हो जाएगा अब यहां पर post post करते हम यहां पर body डाल सकते हैं सबसे पहले यूरी पार से मुझे base URL के साथ slash create भी चाहिए सो यह मैं यहां पर as a string यूज कर लेता हूं dollar base URL यानि कि यहां पर variable की जो भी वहाल ले वह एड हो जाएगी slash create और यह हो गया मेरा URL यहां पर दूसरी जी जो मुझे चाहिए वह है मेरा body body यह में साथ JSON encoded data होना चाहिए सो हमें यहां पर बोल रहे हैं JSON encode और हम encode करना चाहते हैं अपने इस particular map को और third एक और यहां पर इप्पोर्टेंट्री जो लोग भूल जाते एप टेस्टिंग का टाइम जो भी हमारा है content डास टाइप और जो मेरा content का टाइप है वह हो जाएगा application slash JSON और इस इसको as it is type करना होगा वर्ना issue आएगी और मेरा यहां पर character set जो है वह है utf-8 यह हो गया मेरा header यहां पर हम request कर रहे हैं जो कि हम में यहां पर मिलेगा यहां पर जो response आएगा अगर status code 200 है यानि कि हमने सब कुछ सई से किया है सो मैं यहां पर print कुछ नहीं कर रहो और return में हम को JSON encoded return return कर रहे हैं जो कि है success और अगर कोई भी error हो यानि कि other response codes के लिए मैं simply एक string return करूंगा जो कि होगा error so err and same यहां पर भी इसे हम paste कर देता और save करते हैं यह हो गया हमारा पूरा काम जो कि ऐसे करके हम यहां पर मिलेगा अब मुझे क्या करने मुझे वापस जाने में डॉर डाट मुझे यहां पर से भेज रहा है एक map इन टीनों डेटा का औराइट सो मेरे पास होना चाहिए title slug and content सबसे पहले हम बनाते हैं एक map जो की होगा data यहां पर एक की हो गया मेरा title जो कि यह जो title value as it is दूसरी मेरी की हो गई slug अब आप वहां भी slug को बना सकते हैं फिर यहां भी बना सकते हैं मैंने अलड़ी वहां की create किया हुए तो मुझे as it is छोड़ दूँगा यह होगा मेरा अलग और यह हो गया मेरा content यह हो गया मेरा map data इन दो lines को मैं हटा देता हूं अब यहां पर मुझे क्या करना है मुझे एक तो मुझे make request okay wait for response कि मुझे वहां से क्या response आ रहा है और उसके बाद मुझे क्या करना है सो करना है टोस्ट को सब्सक्राइब कैसे करेंगा सिंपल मेरे पास यहां पर पोस्ट सर्विस अल्रेडी है सो डॉट यहां पर आपको दिख जाएगा क्रिये पोस्ट जो कि डेटा एक्सपेक्ट कर रहे हैं अब यहां पर कुछ तो इश्यू है यह बोल रहा है कि यहां पर मुझे वेट करना इसके रिए सब्सक्राइब करते हैं यहां पर एक यहां पर एक शूट करना इसके रिस्पांस के लिए यहां पर एक शूट करते हैं यह हो जाएगा शूट कर यहां पर बोल रहा हूं अगें लट से स्ट्रिंग में मिलने वाला है दिगें को जोटाा इसकी रेसा है स्तुरिंगरा रश यहां पर यूजर वूट इसक्रिंट में सिंपल्सक्राइब साथ नहीं होता है समीर पर सिंपलिय डाल अजन गेँ तो यहां पर मुझे को-otros करना सेम चीज़को मैं बाद करने के बस मैं से बसकी करती रहा हूं रॉए के इसके बाद हमें करने के बाद बटना है जब मैं चोर्ड लो गळारा सो कर दो तो इसके बाद करना है अब मुझे यहांपर Toast को हो करने के बाद वापस मुझे style को क्लोज भी करना है automatically सो मैं यहांपर use कर ले रहा हूं navigator डॉट ओफ कॉन्टेक्स्ट डॉट यह क्या करेगा इस टायलोगों क्लोज कर देगा और इसके सेट स्टेट को कॉल कर रहा हूं ताकि रीफ्रेस हो और जो भी नया हमने अभी एड किया है वह हमें यहां पर दिखाई दे इसको मैं बैक करता हूं सेव करते हैं फिर से यहां पर मेरे पास तीन है तो चलो कुछ होड डालते हैं पोस्ट फ्रॉम पोन कॉंटेंट कुछ भी रैंडम स्ट्रिंग डाल देता हूं एड पर क्लिक करते हैं यहां पर मुझे बताया जा रहा है एरर क्रियेटिंग पोस्ट अब हम देखते हैं कि यह एरर क्यों आया है हमारे पास वहां कुछ तो अनेस्पेक्टेड एरर था जो आपको रिस्टार् पोस्ट ने सेट से डाला था यहां गया मेरा पोस्ट फ्रॉम फोन और यहां पर जो यहां पर रैंडम कंटेंट है तो यह सिंपल सा तरीका है कोई भी डेटा को पोस्ट करने का अगर आप पब्लीक लिए प्याइब पोस्ट कर रहें तो भी आपको जेशन एंकोड़ेट ड रिक्वेस्ट है फर्किए कि हम बॉड़ी में बेज़ते और उस लग का पोस्ट हो जाता है तो यहां पर नाम देता है डिलीट पोस्ट अब डिलीट पोस्ट से मुझे कुछ भी रिटर्न नहीं करना यह डिपेंड करता अगें आप कैसा यूएक्स चाहते अगर आप एक ब अगें यह सारे चीज़ें में एक चुड़ देता हूं अगर कोई है तो हम सक्सेस रिटर्न करेंगे रीटर्न करना भी नहीं बट बोट यहां बिक पर नहीं करने वाले इसे हम यहां पर कर लेते हैं सेव करने के बाद अब वापस चलते हैं में डॉट में और हमें एक डिलीट का बटन कहीं तो डालना होगा उसके लिए यह जो मेरा आम लिस्ट टाइल है यहां पर हमें प्रॉपर्टी होती है ट्रेडिंग ट्रेडिंग में मैं एक आइकन बचन क्लिक करेंगे तो पोस्ट डिलीट होना चाहिए तो कैसे करना अगेन काफी सिंपल है मैं इसे अगेन एक शिंग्रेंस बना लेता हूं मेरे पास से वाल रेस्पॉंस इस इकवल तू अवेट पोस्ट सर्विस डॉट डिलीट पोस्ट जहां पर मुझे डीटा बेजना है और यह मेरा डेटा क्या होगा सो उसे हम क्रेट कर लेते हैं मेरे पास मेरे पास एक मैप होगा स्ट्रिंग डाइनामिक यह चीज़ अगे मैं बता रहूं जोरूरी नहीं है बट सिंच मैंने बहुत बर यूज के इसलिए मुझे यह उसकर नहीं क्यादत है यहां पर होगा मेरा और यह हमें मिल जाएगा अपने परिडिकलर स्नैप्सॉट से सबस्क्रा मैरे अगर logic कर ने होने चीज इंघा यहाँ और इसके बाद at the end हमें call करनों का set state टाकि जो भी चींजे से वह यहां पर reflect हो जाए इससे हम यहां पर save करते हूं I hope हमने यहां पर सब कुछ सही रखाए ठीकर slash delete and all अब अगर मैं इस पर क्लिक करूं सब देख सकते हैं यह post delete होगे और हमें उछ है कि रखोःट्टान के सिव रखोइश कर सकते हैं अगर मैं ऐहां पर हुर मैं अबयर कर सकते हैं और मैंजने सब्सक्राइब कर रहा हूं इसे हम एक भाशने री सटार्टस करते हैं कि यहां पर वह एरड हमें क्या चोड़ा नहीं अगर मैं इसे ऐसे चोड़ दू तो भी कुछ टाइम तक यह ऐसे घूमेगा ही जब तक जो इसका डीफॉल्ट टाइम आउट है तब तक वह टाइम रीच नहीं हो और वह कुछ भी हो सकते अगर आप खुद का कोई टाइम आउ ठीक है रिक्वेस्ट में इस था वैसे इतना कम रखना नहीं चाहिए बट मैं यहां पर दिखाना चाहता हूं मैं आप सेकंड को थी कर देता हूं सेव करते हैं री स्टार्ट करता आप देखेंगे कि तीन सेकंड के बाद यह बता देगा कि एरड टू थी और यह एर फेचि चीज है और जैसे मैं पहले बताया था अगर आप इसमें कुछ भी ज्यादा करना चाहते हैं यहां पर रिक्वेस्ट को क्लियर भी किया जाता है जब आप सर्च वगएरा करने होते हैं तो जैसी आप यूजर इंपूट पर सर्च करते तो अगर एक्जिस्टिंग रिक्वे हैं यहां पर डियो जो कि मैंन पहली बताया था इसको लोग नौर्मली दो चीज के लिए यूज करते हैं एक अगर आपको जैसे कि आप यहां पर अप्लोडिंग प्रॉसेस पड़ सकते हैं एक तो आपको फॉर्म डेटा आपको भेजना हो तो और दूसरा वही अगर आपक पर चीज को समझ लिया तो दूसरे को समझ सकते हैं काफी आसानी से तो कभी देख सकते हैं कभी बना सकते हैं प्रॉसेस सेम है अगर आपको एक बार बाडी और तो काफ़ पाकी सारी चीज़ आलमस्ट सेम है जब तक कि हम यहां पर रिट्राइब रिक्वेस्ट या फिर कैंसलेशन वगएरा की बात ना करें तो वह उन सारी चीजों के बारे में भी हम बात करेंगे अगले वीडियो में फिलाले क्लिच नहीं मिलते आप से नेक्स वीडिय के बारे में अब तक के लिए कीप कोडिंग कीप लविंग कीप सेडिंग एंड पीस